लॉकडाउन के बाद क्या होगा? एकनौमी का क्या होगा? आने वाले प्रॉब्लम्स का क्या होगा? मेरे बिजनिस का क्या होगा? मेरी पढ़ाई का क्या होगा? मेरी कमपनी का क्या होगा? यह सब सोच रहे होंगे लोग इस लॉकडाउन में और सोचना जायद है आगर इतने लंबे समय के लिए ये सब बंज हो गया है। शायद ये पहली बार हुआ है कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं अपने घर में रहने के सिवा है। मगर सब ठीक हो जाएगा। सब ठीक हो जाएगा। बस कुछ दिन की बात है। जहां रहना हमें हमें अपने परिवार के साथ है सब ठीक हो जाएगा सब पहले जैसा हो जाएगा बस मन में जुनूर्ण और कोरोना के लिए हसलों की तल्वार है अभी हमें और हमें परिवार को इस हसले की जरूत है हिम्मत की जरूवत है, सब ठीक हो जाएगा, ये बोलकर हमें परिवार को शान्ती की जरूवत है अखरे इस सब के बाद एक नया सवेरा आएगा, जो होसले की उडान, वो और भी उपर लेके जाएगा जिन्दी की नहीं थमेगी इस कोरोना के डर से, जिन्दी की नहीं थमेगी इस दो कोड़े के बुखार से लोगों की दुआओं में दम और होसलों में उचाई हो तो उपर वाला भी अपना साथ देगा, निभाएगा बस कुछ दिन की बात है, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा याद आते हैं वो दिन दोस्तों के संग घूमा करते थे, कॉलिज में मस्ती और केंटी में पार्टी किया खरते थे बस इंतिजार है, बस इसी दिन का फिर से वापस आएगे, डरों मत्यारों, सब लोग ठीक हो जाएगे और वो दिन भी वापस आएगे, बस हमें अपने परिवार के संग रहना, क्योंकि उनको हमारी बहुत जरूरत है उनको बताओ कि कुछ दिन की बात है, सब ठीक हो जाएगे, सब ठीक हो जाएगे